सब लोग को वॉइस आ रहा है मेरा? हाँ, वॉइस आ रहा है मेरा रिनीशा? चलो क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू से चालू करेंगे। तो हम लोग को सबसे पहले क्या निकालने बोल रहा है? 10 deferred four Q thirty six select, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसको सॉल्व? ऐ पीछे ऐसे चलाओ। Ten P thirty six into four Q forty six, फिर ए बार फोर्टी सिक्स वन ट्वेंटी फाइव, ये कैसे करेंगे? One point zero four to the power zero point five. क्यों, क्यों I by delta? I by delta कहां से आया? वो तो यूडीडी में करते हैं। अच्छा, आई बाई डेल्टा से कहां से हटाते हैं? आई बाई डेल्टा हमेशा नहीं यूज करते हैं, वो खाली यूडीडी जब बोलेगा तब यूज करते हैं, वो अलग है अप्रोक्सीमेशन। हम, हाँ, हम लोग कभी भी तो नहीं यूज करते आई बाई डेल्टा। नहीं, तुम गलत बोल रही हो, वो खाली यूडीडी के लिए यूज हो, वो सब में नहीं यूज होता है, ठीक है। सो ए बार सोचे थे इसको स्किप करेंगे, बट कृति की वजह से ये भी कराना पड़ेगा। 1.04 to the power 0.5 A 46 minus B to the power 25, 25 P 46 A, बोलो, ठीक है। Two independent lives, question number 3 पे आओ। Two independent lives X and Y have constant annual forces of mortality, ठीक है। Probability six Q X two Y, six two, six Q X two Y निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? मैंने X should be the second one to die, मैंने जब एक्स मर रहा होगा तो उस समय वाई ठीक है, so 0 to 6, 0.03 into 0.04 e to the power minus 0.04 t। फिर इंटीग्रेशन के अंदर आएगा s runs from 0 to t। इसका मतलब क्या, आप ध्यान से बताओ, इसका मतलब क्या, आप ध्यान से बताओ, <clears throat> बोलो। 4 क्या है, 0.04 एंड जैसे ये जो है this is t runs from 0 to 6, e to the power minus 0.04, e to the power minus 0.04, uh, x का मोर्टालिटी माने म्यू इज 4%, 0.04, ठीक है, एंड what is this 0.03,
Y का
तो वो क्यों मल्टीप्लाई हो रहा है,
क्योंकि दोनों ही मर जाएगा ना छह साल में।
दोनों मर जाएगा 6 साल में, मतलब
छह साल में एक्स और वाई दोनों मर जाएगा, पर बाद में पहले वाई मरेगा।
S runs from 0 to t e to the power minus 0.03 S D S, इसका मतलब क्या है बोलो, चलो समझा इसका मतलब। टी पे मेरा बात सुनो, टी पे जब तुम्हारा एक्स मर रहा है उसके पहले वाई मर जाना चाहिए, because X should be the second one to die. इसीलिए एस का जो रेंज है वो है 0 टू टी और टी का जो रेंज है वो है 0 टू 6। <clears throat> वो तो ठीक है, वो तो सबको ही पता है कि 6 साल में दोनों जन मर रहे हैं, बट जब एक्स मर रहा है तो वाई मर जाना चाहिए तब तक, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, माने कंटिंजेंट से तो क्वेश्चन आ ही रहा है, हर टर्म में आ रहा है। कॉन्टिंजेंट रिवर्जनरी से तो क्वेश्चन आ ही रहा है, आ ही रहा है, ठीक है। तो एक्स क्या हो जाएगा, this is x, ठीक है। सॉल्व कर लेना फिर इसको।
नहीं, but e to the power minus Q, तो क्यू क्या है? क्यों? ये तो हम लोग कराया ना कंटिंजेंट वाला में, तुम देख ये सब का पूरा डेरिवेशन कराया है कि एक्स टू जब होगा। हाँ नहीं, छह तो केस वो रिवर्जनरी है, छह केस जो किए थे वो that is reversionary. ये हैप्पी बर्थडे सर, मैं बर्थडे है ही नहीं आज। ओ तुम लिखा है क्या? ठीक है, छह तो केस नहीं है, कंटिंजेंट उसके पहले वाला है, कंटिंजेंट एश्योरेंस एंड एन्युटी, कि जब एक्स पहले मरता है, एक्स जब सेकंड मरता है, वाई जब पहले मरता है, वाई जब सेकंड मरता है। तीन चार पेज का नोट्स लिखवाए थे। बेसिक्स ऑफ जॉइंट लाइफ के बाद था और रिवर्जनरी के पहले था। देख इसमें क्या है ना, एस का रेंज है जीरो से टी, तो इसका मतलब क्या है कि वाई मर रहा है, टी पे एक्स मर रहा है। देख चीज समझ, हाँ नहीं, T P X into this है ना, वही तो बोल रहे हैं, उसका रेंज देख जीरो से टी है, उसके पहले पहले वो मर चुका होगा बेसिकली। ठीक है, इसका होता कुछ ऐसा है, T Q Y T P X mu X plus T, इसका मतलब ये है। ठीक है, माने जब एक्स मर रहा है तो वाई मर चुका होना चाहिए उस टाइम तक। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, An insurance company issues 20 year joint life term assurances. So N कितना है? The sum assured of 1,50,000 is payable at the end of the year of the first death. तो मेरा जो सम एश्योर्ड है वो कितना है? 1,50,000 end of year of first death if it occurs within the policy term. The premium is payable monthly in advance throughout the term of the policy or until the first death if earlier. Calculate the monthly premium for a policy issued to a male life aged 55 exact and a female life aged 53 exact. So X का एज कितना बोला है? 55 और Y का एज कितना बोला है? 53. पीएमए पीएफए 4%. सो सबसे पहले हम लोग को 20 साल बोला है ना, तो प्रीमियम क्या आ जाएगा?
ठीक है, डेथ बेनिफिट का कैसे सॉल्व करेंगे? हम लोगों को क्या बोला है, हम लोगों को क्या बोला है बोलो? फर्स्ट डेथ मतलब joint life, joint life temporary term insurance, joint life term insurance. So 1,50,000, this will be a immediately है कि एंड ऑफ ईयर बोला है ना, पूरा नॉर्मली इसको तोड़ना है हम लोग को। अब जैसे देखो इसका ब्रेकअप देख लो, so this is a due 55 53 minus 11 by 24 minus V to the power 20 20 P 55 53 A due 75 73 minus 11 by 24। और इसको तो पीएमए पीएफए का जॉइंट वाला से सॉल्व करेंगे ही। अब ए वाला देख लो, ए 55 53 1 20 ये है ना, इसको हम लोग करेंगे ए, ए 55 53, फिर इसको दोबारा से हम लोग लिख सकते हैं 1 माइनस डी, वो हम लोग पहले सॉल्व कर चुके होंगे, minus V to the power 20 20 P 55 53। तो भाई ये सब सॉल्व करना डिफिकल्ट है, एग्जाम में उतना याद नहीं आता है, ये सब तो प्रैक्टिस में आएगा तभी तो सॉल्व होगा ना। नेक्स्ट आओ, और एक्चुअल में ये सब जो टर्म्स था ना, ये सब कोविड का टर्म्स था, उस समय कोई एग्जाम ही नहीं दे रहा था। सितंबर 2020 is the peak of Covid. तो ऑनलाइन भाई it was the initial attempt. अब तुम अप्रैल और सितंबर, अप्रैल वाला जो अटेम्प्ट था, अप्रैल 19 का जो अटेम्प्ट था, स्पेसिमेन ये लोग पहले निकाला था एक तो, अप्रैल 19 के पहले ये लोग एक स्पेसिमेन पेपर निकाला था, 50% से भी ज्यादा सब स्पेसिमेन से आया था, सेम टाइप का क्वेश्चन, फिर भी लोग फेल हुआ। तो it depends. अब जब मान ले अभी टर्म चेंज होता है, फॉर एग्जाम्पल, अ, 2024 IAI introduced online, तो अभी आईआई स्टूडेंट्स को भी प्रॉब्लम होगा।
उसके बाद में मान लिया अभी ये लोग बोलते हैं हम लोग एमसीक्यू करते हैं, तो एमसीक्यू वाले में दिक्कत आएगा तेरे को, फिर तुम बोलेगा सर हम एक दो अटेम्प्ट लेना चाहेंगे, तो अडेप्टेबिलिटी सबके अंदर वैसा नहीं है। हम्म, नहीं वो तो बात तो चल ही रहे ना कि आईएफओ एमसीक्यू होगा, टेस्टेबिलिटी अच्छा होता है एमसीक्यू में, रिजल्ट तुरंत पता चल जाता है। वो ऐसा डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि करेगा क्या। जैसे एसओए में एग्जाम देगा तुरंत पता चल जाता है कि होगा कि नहीं होगा, तुरंत उसी दिन रिजल्ट आ जाता है। अभी भैया यूएससीपीए का एग्जाम दिया, उसमें दस दिन में रिजल्ट आ जाता है, पंद्रह दिन में। तुम समझ रहे एग्जाम का साल में दो ही बार एग्जाम हो रहा है तो और क्वालिफाइड Actuaries कैसे निकलेगा? साल में तीन चार बार टेस्टेबिलिटी और सीएफए एफआरए में देख टेस्टेबिलिटी बढ़ गया। कुछ कुछ एग्जाम छह बार होता है एसओए में, सीए भी तीन बार, आज ही तो न्यूज आया हाँ, वही तो टेस्ट। देखो इंस्टीट्यूट को थोड़ा और ये सब चीज में सोच, अगर हम लोग को वो अचीव करना है गोल कि मेरे को इतना Actuaries बनाना है, नहीं बनाना है तो साल में एक, जैसे कैट एग्जाम होता है वो साल में एक ही बार होता है, एंड उसके लिए एक लॉजिक बनता है कि साल में एक बार एग्जाम इसलिए होता है क्योंकि जो एडमिशन ईयर होगा वो तो, बट अगेन देखो जीमैट कितना आगे है, जीमैट तुम कभी भी ले सकता है, तुम्हारा स्कोर इतना साल तक वैलिड रहेगा। आईएसबी यंग लीडर्स प्रोग्राम में तुम देखो कितना अच्छा सिस्टम है वो लोग का। वो सब चीज जो एडॉप्टेबिलिटी अडेप्टेबिलिटी वाला चीज है। अब जैसे मान ले हो ही सकता है कोई दिन तुम्हारा माइंडसेट वैसा काम नहीं किया, आज हर दिन हम क्लास में आते सब दिन तो माइंडसेट सेम नहीं रहेगा, सब दिन दिसंबर में कोई दिन क्लास ले रहे थे बहुत ज्यादा मूड ऑफ हो गया तो उस दिन हम क्लास बंद कर दिए, तुम लोग को याद नहीं होगा। हाँ तो उस दिन हम उस दिन हम ऑनेस्टली मतलब आफ्टर सो लॉन्ग हम एक दो चीज गलत पढ़ा दिए थे, फिर हम बोले ये वाला क्लास डालेंगे ही नहीं, तो उस दिन माइंड एकदम नहीं था। तो होता ही है। तो एग्जाम का जो टेस्टिंग है वो ऐसा होना चाहिए कि थोड़ा रेगुलरली एग्जाम्स हो तो फायदा होगा, तो ये सब चीज, बट हर चीज के लिए पैसा चाहिए, वो सब चीज समझ समझ के ही करना होगा, वो तो उपाय नहीं है। अब कोई बच्चा का नहीं होता है तो सोचो छह महीना, हम लोग के टाइम पे सीए इंटर में रिजल्ट आता था तीन महीना के बाद में, तो तीन महीना एक बच्चा डिलेमा में रहता है कि उसका होगा कि नहीं होगा। अभी भी आप देखो, अभी आप एग्जाम दोगे अप्रैल में, पूरा अप्रैल, मई, जून, जुलाई, माने क्लोज टू थ्री मंथ्स आपको हमेशा मन में एक डर सताएगा। हम भी तो स्टूडेंट ही है अभी भी, तो वो मेरा मन में भी डर रहता है। तीन महीना ना तुम कुछ आगे का सोच पाएगा ना तुम कुछ पीछे का सोच पाएगा। So these are the practical problems with the student are facing.
समझा? आज जैसे जॉब्स वगैरह सब चीज में देख कितना फास्ट मूवमेंट्स हो रहा है, they need immediate joiners. तो तीन महीना का जो पीरियड है, if you can cut down to fifteen days, twenty days, max one month. हाँ भाई अभी तुम पढ़ के एग्जाम दिया है, so two to three weeks you can take some rest, तो वो प्रोसेस फास्ट हो जाएगा ना। प्रोसेस फास्ट होने से फिर क्या है, तुम्हारा जो इंप्रूवमेंट्स है वो तुम कर सकेगा। समझ गया? वो सब चीज है, थोड़ा चक्कर है, इतना बोलना इजी है, इतना सब एक प्रोफेशनल, अ, कोर्स पूरा करना इतना इजी, मैंने, अ, इंस्टीट्यूट को भी अभी जो यंग डायनामिक लीडर्स लोग, अगर जैसे सीए में देखो, तो यंग डायनामिक लीडर जो अभी हैं वो लोग का माइंडसेट अलग है। वो लोग को है कि मेरे को आई, जैसे IFoA इंट्रोड्यूस किया कि मेरे को XLR इंट्रोड्यूस करना है, समझ रहे हैं? अब सीए में भी ऐसा हो गया कि भाई तुम तीन बार एग्जाम देगा, तो ये सब यंग डायनेमिक लीडर लोग का काम है, जो लोग कम उम्र का है, जो लोग को, अ, पता चला कि भाई क्या प्रॉब्लम है, समझ रहे? ग्राउंड लेवल पे जो देखा है प्रॉब्लम वही उसको ठीक कर सकता है आगे जाके, नहीं तो कोई ठीक नहीं कर सकता है। जो पेन पेपर में, अ, फिजिकल मोड में एग्जाम दिया है या फिर जो शुरू से ऑनलाइन में एग्जाम दिया है, जो ऑनलाइन में दिया है वो फिजिकल, अब हम दोनों में दिया है तो मेरे को पता है भाई, ऑनलाइन भी दिया है, एकदम कंप्लीटली ऑनलाइन भी दिया है विदाउट प्रॉक्टरिंग, और फिजिकल में भी दिया है। हम एमसीक्यू पैटर्न में भी एफआरएम का एग्जाम दिया है। तो we keep giving exams, तो हम लोग को समझ में आता है कि भाई क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, इसका, इसका क्या चीज, अ, सही है, क्या चीज इसका गलत है। अभी मैंने नहीं हुआ था लेवल पी टू में नहीं हुआ था, पी वन अब तो वो लैप्स हो गया, कोई बात नहीं। आओ फाइव में आओ। A company invests fifty thousand now and receives the following income over the next twelve years. ठीक है, during the first four year period four thousand per annum paid quarterly in arrears, X per annum paid half yearly in arrears, twelve thousand per annum paid continuously. There are no other payments under the investment. Calculate X assuming the company achieves a nominal rate of return. अब देखो इसको कैसे करेंगे, four thousand A four four plus V to the power four X A four two, फिर plus twelve thousand V to the power eight A bar four. Now this should be equal to हम लोग को आई ट्वेल्व दिया हुआ है ना, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, one point double zero seven five, nine percent है तो point seven five per month हो जाएगा। ठीक है, इसको देख लो। ये सब इक्वेशन बनाएगा धीरे धीरे तब जाके होगा। अब जैसे इसमें ये लोग गंदगी कैसे मचाएगा, बाकी सब पर एनम में दे देगा, कोई एक तुम्हारा उसी पीरियड का दे देगा। जैसे एक्स पर एनम क्लियरली लिख दिया है, but they might give X per half year, तो वहाँ आधा बच्चा लोग गलती हो जाएगा। हाँ, अरे अभी देखो एग्जाम में बहुत प्रेशर रहता है। ठीक है, सिक्स में आओ। An investment bank borrows 39.5 million at an effective rate of interest 8% per annum. The bank uses the money to invest in a capital project that provides an income of 5 million per annum payable quarterly in arrears for a term of 15 years. This income is used to repay the loan. Once the loan has been repaid, the bank can earn interest on the income at an effective rate of 6%, discounted payback and accumulated profit. कितना बोरो कर रहा है? 39.5 मिलियन बोरो कर रहा है, और इंटरेस्ट रेट अपने को कितना दे दिया है? 8% का अपने को इंटरेस्ट रेट दे दिया। ठीक है, the bank uses the money to invest in a capital project that provides an income of 5 million per annum payable quarterly in arrear for a term of 15 years. So 5 A N 4 quarterly in arrears, this should be equal to 39.5. ठीक है, सो लोन का रेट है 8%, तो इसको 8% पे सॉल्व करके मेरे को एन निकालना पड़ेगा। ठीक है, so how to solve this? 5 million per annum बोल रहा है, तो 5 into A N into I by I four is 39.5। Is it clear? So बाकी सब कुछ आ जाएगा। अब ए एन को भी खोल देंगे या फिर खोलने का दरकार नहीं है। A N will be equal to by observation देख लो, बाय ऑब्जर्वेशन देख लो, नहीं सॉल्व करना पड़ेगा एक्चुअली, क्वार्टर्स है ना, ऑब्जर्वेशन से नहीं आएगा। So 1 minus 1.08 to the power minus N by 0.08, solve करिए इसको। एन एल्जेब्रिकली सॉल्व करना पड़ेगा तभी, क्योंकि देखो अगर 0 से 0.25 के बीच में हो सकता है, 0.25 से 0.5 के बीच में हो सकता है, 0.5 से 0.75 के बीच में हो सकता है, 0.75 से 1 के बीच में हो सकता है। Are you getting it?
नहीं, N will be something in decimals. अब तभी तो मैं बोला कि देख के नहीं होगा। नहीं नहीं, एन ईयरली नहीं आएगा। एन तुम करो तो सही, पहले एन का वैल्यू निकालो। एन ईयर्स में नहीं, वही तो बात है ना, एन ईयर्स में करके कोई मतलब नहीं है। एन यहां पर आएगा आपका 12.365। तो 0.365 का मतलब क्या है? 12.5 एंड 12.25, इसके इसके बीच में आएगा। आपको निकालना है डीपीपी, तो ऑब्वियस बात है यहां पर सफाइस नहीं करेगा, लेकिन यहां पर सफाइस कर जाएगा। ऑब्वियस सा बात क्या है कि यहां पर वो सफाइस नहीं करेगा, बट वो यहां पर सफाइस कर जाएगा। Are you getting it? मैं क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूं? ठीक है। अब अपने को क्या बोला है, अब याद आ रहा है आपने ऐसा एक क्वेश्चन किए थे, सो अपने को अब पहले निकालना पड़ेगा NPV till 12.5 cash flows. So 5A, क्योंकि 12.5 वाला पूरा नहीं लगेगा, 12.5 में मेरे पास कितना बैलेंस पेमेंट बच रहा है मेरे को ये देखना पड़ेगा, और उसके बाद रेट भी चेंज होगा। सो अपने करेंगे माइनस थर्टी नाइन पॉइंट, हाँ thirty nine point five plus अपने करेंगे 1.25 ए बारह चार जा forty eight A fifty. Quarterly effective rate से इसको सॉल्व करो, क्वार्टरली इफेक्टिव रेट से इसको सॉल्व करो, तो क्वार्टरली इफेक्टिव रेट से सॉल्व करके जो एनपीवी आएगा ना उसको फिर अपने मल्टीप्लाई करेंगे, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग, फाइव ए ट्वेल्व पॉइंट फाइव ऊपर फोर, ऐसे भी कर सकते हैं।
हाँ अभी जो है वो एट परसेंट पे ही होगा, रेट तुम्हारा चेंज हो जाएगा। बीस साल का प्रोजेक्ट है ना, तो यहां ट्वेल्व पॉइंट फाइव के पहले जो है एट है और इसके बाद जो है कितना बोला है, छह परसेंट। कितना आ रहा है
फाइव ए ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर्स होता है।
तुम समझा नहीं बेटा, रेट चेंज होगा और ये वाला जो पेमेंट है यहां पर इस पेमेंट पूरा नहीं लग रहा है।
थ्री सिक्स फोर फाइव फोर और नीचे और फिर वहाँ पे fifteen minus of twelve point
बोल हमको बोल, अरे यहां क्या लिखे हैं, फिफ्टीन माइनस पंद्रह साल है कि बीस साल है? भाई तुम लोग क्या कर रहे हैं?
A four two point six three five.
हक। बोल रहे हैं साढ़े बारह के बाद रेट चेंज होगा तो एक रेट एक में कैसे करेगा? साढ़े बारह के बाद तो रेट चेंज होगा यहां पर। अभी तो बनाया, साढ़े बारह के पहले लोन चल रहा है, उसके बाद लोन क्लियर, अब इन्वेस्टमेंट करेगा वो छह पे। Investment bank borrows 39.5 million dollars at an effective rate of 8%. The bank uses the money to invest in a capital project that provides an income of 5 million per annum payable quarterly in arrear for a term of 15 years. This income is used to repay the loan. Once the loan has been repaid, the bank can earn interest on the income at an effective rate of 6%. Calculate the DPP, calculate the accumulated profit the bank will have made at the end of the term. समझा तुम लोग? तो हम लोग को करना पड़ेगा, यहां से मेरा आ जाएगा जो बैलेंस रेसिड्यू पेमेंट है।
तो नाइन जीरो पर आ रहा है।
हाँ, तो बैलेंस रेसिड्यू पेमेंट को फिर मैं करूंगा 1.08 टू द पावर, फिर करूंगा 1.06 टू द पावर, फिर प्लस करूंगा 5a, कितना मैंने डायग्राम बना दिया यहाँ पर, तुम लोग एक बेसिक चीज समझ में नहीं आ रहा है। बोल रहे हैं साढ़े बारह पे लोन क्लियर, बट साढ़े बारह पे जो 1.25 मिलियन डॉलर्स का इनकम आएगा वो पूरा मेरे को नहीं चाहिए, तभी तो मैं बैलेंस रेसिड्यू पेमेंट निकाल रहा हूं।
सर सर
हम्म, क्या? अरे तुम उसको वैसे दिखा नहीं सकते, लेकिन तुम जैसे बोल रहे हो वैसे होता नहीं है, तुमको दिखाना पड़ेगा, ये प्रोसेस नहीं करेगा तो मार्क्स नहीं मिलेगा। 15 पॉइंट तुम्हारा आंसर कितना आ रहा था इसमें? 12.3। आंसर लाना जीवन में गोल नहीं है, जीवन में कमाना खाली गोल नहीं है। नहीं तो एक जन का भी पेपर लिख दूंगा तो 1 करोड़ रुपए देने के लिए रेडी है, इतना भी मेहनत करना नहीं पड़ता। तुम समझ ही नहीं रहे। 12.365 पे प्रैक्टिकली कोई पेमेंट हो ही नहीं रहा है। या तो वो पेमेंट जो है, पेमेंट जो है बारह, 12.25, ये 12 है, 12.25, फिर आएगा 12.5, फिर आएगा 13। मैं बोल रहा हूं कि यहां पर एक और आ सकता है 12.75। मैं बोल रहा हूं कि पेमेंट का टाइम्स यही है, तुम्हारा आ रहा है यहां पर है, इसका मतलब क्या है कि यहां पर तुम्हारा पूरा सफाइस नहीं हुआ, बट यहां पर तुम्हारे पास कुछ एक्स्ट्रा बचेगा, तो वो एक्स्ट्रा क्या है पहले तो वो निकालना पड़ेगा ना। अभी आया देखो, बैलेंस जो पेमेंट लोन क्लियर करने के बाद बचा उसको हम लोग अक्यूमुलेट कर दे रहे हैं। ये बेसिकली सॉरी बैलेंस जो payment, balance residue payment at time zero आ रहा है ये, क्योंकि एक ही है तो एट टाइम जीरो आ रहा है। दो तीन चीजें बस में देख लो, माइनस थर्टी नाइन पॉइंट फाइव plus five A twelve point five four, ठीक है, ये हुआ। फिर ये जो है अपना, ये जो है अपना फाइव ए ट्वेल्व पॉइंट फाइव फोर, ये जो पूरा चीज है, this is basically what, this is NPV of residue after paying loan completely, after paying loan completely at time zero. फिर इसको मैं अक्यूमुलेट कर रहा हूं, तो मैं कर रहा हूं 1.08 टू the power 12.5 और फिर 1.06 टू the power, क्योंकि 15 साल के लिए बोला है मेरे को, 5 मिलियन 15 साल है। फिर इसको पे कर दिया और इसके बाद में एस, सॉरी, इसके बाद में फाइव एस फोर कितना साल बच रहा है, 2.5, फाइव एस फोर टू पॉइंट five अपना बच रहा है और इसको इवैल्यूएट करेंगे at the rate 6%। Next question में आओ, <coughs> 8 नंबर में आओ। A loan is to be repaid by a series of installments made annually in arrears. The first installment is 200 per annum and thereafter installments increase by 15 each year. Installments are paid for 16 years and are calculated using 5% amount निकालने बोल रहे हैं, तो कैसे करेंगे बताओ। So 185 A16 plus 15 IA 16, है ना। So this will be evaluated at the rate कितना बोलो, this will be evaluated at the rate 5%. Construct a loan schedule that shows the capital and interest elements included in and the amount of loan outstanding after each of the fifth and sixth installments. तो हम लोग को एक मिनट, कितना साल का लोन है, तो हम लोग को सबसे पहले निकालना पड़ेगा loan outstanding at time 4। So time 4 पे निकालेंगे तभी ना हमने बना पाएंगे। Loan at the beginning, EMI, interest, capital, loan at the end, 2 साल का पूरा बना के दिखाना है। तो टाइम 4 पे क्या होगा पहले तो ये बताओ। 185 प्लस 15 इंटू 4, ये पेमेंट होगा टाइम 4 पे, तो टाइम 5 ये कितना आ रहा है, हाँ, टाइम 5 पे कितना होगा? ये होगा ना। आप देखो 16 में 4 साल चला गया तो कैसे निकालेंगे? ए 12, ठीक है, जब ये निकल जाएगा फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, बोलो? ये वाला जब निकल गया फिर हम लोग को ईएमआई पता है, फिफ्थ वाला ईएमआई कितना है 260, सिक्स वाला ईएमआई कितना है, बस अब पूरा लोन शेड्यूल बनाएँगे। कॉलम क्या रहेगा, ईयर, फिर आएगा तुम्हारा लोन आउटस्टैंडिंग एट स्टार्ट, फिर आएगा तुम्हारा ईएमआई, बेसिकली यहां पर आएगा तुम्हारा इंस्टॉलमेंट, फिर आएगा तुम्हारा इंटरेस्ट, कैपिटल रिपेड, फिर लोन आउटस्टैंडिंग एट एंड। तो बस ईयर्स 5 और 6 का बनाना है, ठीक है। फिर उसके बाद में बोला calculate the capital and interest elements of the final instalment. तो फाइनल इंस्टॉलमेंट के लिए 185 प्लस 15 इंटू 16 कितना होता है पहले ये बताओ, 425 होता है। सो 425 वी निकालो, कितना आ रहा है बताओ। This is the capital component and 425 minus 425 V is the interest component. बहुत सिंपल है, लास्ट वाला तो बहुत ही सिंपल है, ठीक है। 7 पे आइए। A life insurance company sells a policy with a 20-year term that provides a benefit of 1 lakh payable immediately on death or an earlier diagnosis of a critical illness. No further benefit is paid in the event of death after a critical illness claim has been paid. ठीक है, तो बेनिफिट अमाउंट कितना बोल रहा है, 1 lakh immediately on death. Premiums of P are paid annually in advance throughout the term or until a claim if earlier. ये दे दिया, म्यू और सिग्मा दे दिया, इंटरेस्ट दे दिया है। Determine with a reason the values for rho and nu that should be used in the pricing model for this policy. Rho and अपने को निकालने बोला है, रो एंड न्यू।
अपने को क्या बोल रहा है? Benefit of 1 lakh payable immediately on death और on the earlier diagnosis of a critical illness. मेरा बात बोले, रो और न्यू का तो मेरे को दरकार ही नहीं है। क्यों? बोलता है हेल्दी से अगर तुम एक बार सिक हो गया या फिर तुम मर गया, दोनों ही केस में पॉलिसी खत्म, तो रो और न्यू का अपने को दरकार ही नहीं है। तो इसलिए बोलता है since the policy will terminate on a critical illness claim, we do not need to model rho and nu and these can be assumed to be zero. The present value of the benefits, तो बताओ क्या होगा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ बेनिफिट्स? बोलो 1 लाख, बोलो इंटीग्रेशन, बोलो कितना साल का पॉलिसी है? 20 साल का है, हाँ तो बोलो कैसे होगा? 1 लाख 0 टू 20, बोलो फटाफट बोलो। क्लेम कब मिलेगा? E to the power minus delta T. So अपने को तो इंटरेस्ट दिया है ना, एल एन 1.03, उसके बाद वो हेल्दी था और फिर हेल्दी से या तो सिक होगा या फिर मर जाएगा, तो बोलो माइनस 0.025 माइनस 0.015 और फिर इनटू में आएगा दोनों फोर्सेस का सम 0.04। क्यों? डीटी, क्योंकि देखो या तो वो सिक हो जाए या फिर वो मर जाए, दोनों ही केसेस, दोनों ही केसेस में क्या हो जाएगा? पैसा मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए दोनों का सम मैंने यहां पर किया है। Basically e to the power minus this plus this is what? Staying healthy, and staying healthy then either sick और dead. Calculate the present value, वो कर लेना। The present value of the annual premiums is given by the following formula. Annual premium के लिए क्या करेंगे बताइए? एनुअल प्रीमियम के लिए क्या करेंगे? समेशन कहां से जाएगा? एफ टू जी मतलब क्या? 0 टू 19। अरे एनुअल प्रीमियम है ना, तो क्या हो जाएगा? Summation 0 to 19 e to the power minus, बोलो e to the power minus L N 1.03 minus 0.04, क्योंकि हेल्दी रहना पड़ेगा। हेल्दी रहने का क्या है? हेल्दी रहने का क्या है? E to the power minus sum of all the forces out of that state. 0 to 9 लिख दिया, 0 टू 19 होगा।
ठीक है, देख लीजिए इसको, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। <clears throat> नौ नंबर देखो, fixed interest security of nominal amount 10 lakhs is to be issued paying coupons quarterly in arrears at a rate of 6%. 10 lakh है, by paying coupons quarterly in arrears बोल रहा है, सो क्वार्टरली इन अरियर्स, ठीक है, और रेट कितना दे दिया है, 6% का रेट दे दिया है। The security is to be redeemed with a capital payment of, बोलो, कैपिटल पेमेंट ऑफ 105 पर 100 नॉमिनल। सो रिडेम्पशन अपने को क्या दे दिया है, 105%। The security is to be redeemed with the capital payment 20 to 25, तो क्या दे दिया है, optional redemption dates. The date of redemption is at the option of the borrower. Investor who is liable to income tax 20% and capital gains tax कितना बोला है, 25%, wishes to purchase the entire security at the date of issue at a price that ensures net effective इतना। भाई ये बहुत सिंपल है, ठीक है, बोलो इसको कैसे कैसे करना है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को क्या बोला है, 4.9%, 4.9% बोला है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, क्वार्टरली बोला है ना, quarterly in arrear, very good. So I four we will calculate at the rate 4.9% and 1 minus T one मतलब 0.2 into D by R, so 6 by 105। Gain हो रहा है कि लॉस हो रहा है, फटाफट से बताइए। यहां से तुम्हारा आएगा capital gain. So capital gain आ रहा है, इसका मतलब क्या है, वर्स्ट पॉसिबल केसेस 25 इयर्स मान के पूरा क्वेश्चन को करना है। हाँ नहीं तो एटलीस्ट बोला है ना, बोलेगा क्वेश्चन में Best केस, Best केस नहीं आएगा, बोल देगा स्पेसिफिकली तो बात अलग है। ऐसा बोल देगा मैक्सिमम इतना रिटर्न चाहिए, बट मैक्सिमम इतना रिटर्न बोलेगा नहीं। क्यों बोलेगा? As an investor I am only concern कि भाई ये बताओ मेरे को कम से कम कितना मिलेगा। कभी भी तुम किसी इन्वेस्टर को यह पूछते हुए नहीं देखा होगा ज्यादा से ज्यादा कितना मिलेगा। ठीक है, sky is the limit in life. So वही बोला है, since there is a capital gain the security is at least the security is least valuable to the investor if the repayment is made by the borrower at the latest possible date. ठीक है, उसी को इंग्लिश में लिख दिया है। अब बताओ प्राइस अगर 100 नॉमिनल है, सो 6 का कितना मिलेगा? 80% कितना साल? 25 साल plus, so the price is equal to plus 105 V to the power minus 105 minus P V to the power 25 का 25%। अगर मान लो बोलता है हाफ ईयरली कूपन है तो क्या होगा बताओ? If the coupons were paid less frequently then the investor would have to wait longer on average for the coupon payments to be made. This will make the investment less valuable and therefore the price would be lower. अभी क्या हो रहा है? अभी क्या हो रहा है? 0, 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4 and 1. सब में क्या हो रहा है? सब में क्या हो रहा है? कूपन पेमेंट्स मिल रहे हैं। सब में क्या हो रहा है? कूपन पेमेंट्स मिल रहे हैं। 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4 and 1 पे। फिर ये लोग बोल रहे हैं अगर हाफ ईयरली होगा तो क्या होगा? थोड़ा डिले हो जाएगा, माने ये वाला जो पैसा है ये भी यहाँ मिलेगा और ये वाला जो पैसा है ये भी यहाँ मिलेगा। तो बोलता है जो इन्वेस्टमेंट होगा वो क्या हो जाएगा? थोड़ा लेस वैल्यूएबल हो जाएगा। ठीक है, आओ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आओ इसको करेंगे। <clears throat> Last question, life insurance company is proposing to launch a 3 year with profits endowment insurance policy. तो कितने साल का पॉलिसी है? 3 इयर्स का है, एंडाउमेंट इंश्योरेंस है और विद प्रॉफिट्स है। Compound reversionary bonuses are declared at the end of each policy year. Death benefit, ठीक है, ये तो ठीक है, death benefit does not include any bonus. If the policy holder dies during the term, the basic sum assured plus any attaching bonuses is payable.
On survival to the maturity the basic sum assured plus, ठीक है, premiums are paid yearly in advance. Rate of interest बोल दिया है 2%, mortality 120% of AM 92 ultimate, initial expenses is 200, renewal expenses is 30 per annum on the second and third premium dates. Initial commission is 15% of the first premium, renewal commission is 1.5% of the second and third, claim expense is 50, reversionary bonus is 2%. Now this is again interesting, terminal bonus. So terminal bonus is 10% of the sum of the basic sum assured and the attaching reversionary bonuses. This is payable on maturity only. Risk discount rate is 7%. Calculate the premium using a discounted cash flow projection for a policy with a basic sum assured of 15,000 issued to a life age 62 exact. ठीक है, फिर हम लोग को रिजर्व्स के लिए बोल दिया है। अभी देखो ऊपर में रिजर्विंग का कोई भी बात नहीं हुआ है, ऊपर में अपने को रिजर्व्स के बारे में कुछ भी नहीं बोला, नॉर्मल प्रोटीन निकालना है। फिर अपने रिजर्व्स का एडजस्टमेंट करने बोल रहा है, फिर दोबारा से बोल रहा है प्रॉफ-, वो निकालने प्रीमियम। ठीक है, assume that the life insurance company charges the premium. ठीक है, आओ देखो इसमें ना तीन चार चीज समझ लेना। जैसे x जो है वो है 62, 63 और 64। ठीक है, तो क्या क्या बनाएँगे ध्यान देना। सबसे पहले हम लोग को QX base, so basically AM 92 ultimate से हम लोग देख के निकालेंगे। टेबल बुक निकालो तो अपना जो QX base आएगा ये आएगा 0.010112। फिर उसके बाद में अपने क्या करेंगे बताना, 120% ऑफ QX base. तो जैसे इसका 120% आएगा 0.012134। अब QX आ जाएगा, फिर अपने क्या निकाल लेंगे PX। And याद है प्रो टी से PST जाने के लिए क्या करना पड़ता है, T minus one, T minus one AP. अब समझो एक चीज को, माने PX अपना आएगा 0.987866, तो T minus one वाला जो है ना वो 1 आएगा। अब जैसे सेकेंड ईयर में आएगा 0.986387 है ना, तो सेकेंड ईयर में खाली ये आएगा, और थर्ड ईयर में आएगा 0.987866 इंटू 0.986387। इसका रीजन क्या चीज समझना, मतलब अपने को प्रो टी, सो पहला साल में जब पीएसटी निकालेंगे तो जीरो पे खड़े होके देख रहे हैं इसलिए 1। अब सेकेंड ईयर का प्रो टी से पीएसटी जब जाएँगे तो फर्स्ट ईयर सर्वाइवल का प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करेंगे। जब थर्ड ईयर का प्रो टी को पीएसटी में कन्वर्ट करेंगे तो पहला दो साल, थर्ड ईयर का जब मैं पीएसटी निकालूंगा तो पहला दो साल का जीने का प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करूंगा। ठीक है, ये पहला टेबल था। फिर डेथ बेनिफिट में देखो बोनस कितना बोला है, डेथ बेनिफिट में देखो तो बोनस कितना बोला है, हाँ टू परसेंट बोला है। तो पहला साल मर गया तो पंद्रह हजार, फिर इंटू वन पॉइंट जीरो टू तो पंद्रह हजार तीन सौ, और फिर बोला है पंद्रह हजार छह सौ छह। मतलब समझ गया ना, फैक्टर क्या है one point zero two. Terminal bonus कितना बोला है देखो तो एक बार, दस परसेंट है ना, तो इसको एक बार के काम करो इंटू वन पॉइंट वन करो और देखो कितना आ रहा है। मेरा फिर आएगा मैच्योरिटी बेनिफिट कितना आ रहा है बताओ तो एक बार, वन सेवन वन ना,
तीन six zero six
maturity benefit is, oh sorry sorry my mistake my mistake. एक चीज समझना, देखो यहीं पर बच्चा लोग गड़बड़ी कर देगा। ये हो गया डेथ बेनिफिट वन टू और थ्री का। जो मैच्योरिटी बेनिफिट होगा, ए इधर ध्यान दो, जो मैच्योरिटी बेनिफिट होगा उसके लिए हम लोग करेंगे पंद्रह हजार दो परसेंट करके तीन बार बोनस, फिर इंटू करेंगे वन पॉइंट वन अलग से। अब बताओ कितना आ रहा है,
one seven five zero nine point nine
ठीक है। इसके बाद में अब कॉलम्स क्या बनाएंगे, ऊपर में सबसे पहले आएगा ईयर्स वन टू थ्री, फिर आएगा प्रीमियम, फिर आएगा कमीशन, फिर आएगा एक्सपेंसेस, फिर आएगा इंटरेस्ट, फिर आएगा डेथ आउटगो, ठीक है, फिर आएगा मैच्योरिटी आउटगो, फिर आएगा तुम्हारा क्लेम एक्सपेंस, ठीक है, फिर आएगा तुम्हारा प्रोटी। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें समझने वाला है। Claim expense will be what, हाँ जैसे क्लेम एक्सपेंस अपने को कितना बोला है वो बताना।
और डेथ ऑफ
नहीं तो क्लेम एक्सपेंस जो है ना, एक बार ये वाला कैलकुलेट करो, तो जो क्लेम एक्सपेंस है कितना आएगा पहला साल का बताओ? हाँ, कैसे आ रहा है? फिफ्टी इंटू मरना क्या होगा, क्यू सिक्सटी टू, जो नया वाला जो है स्टार बेसिकली, उससे आ रहा है फिफ्टी हो जाएगा। प्रीमियम में तो पीपी डालेंगे, commission expenses, death outgo. So death में भी बेसिकली जो सम एश्योर्ड है इंटू मरने का, एंड थर्ड ईयर में अगर मरेगा तो नहीं, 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 नहीं ऐड नहीं होगा, एक मिनट एक मिनट। थर्ड ईयर में क्या होगा, दिस इंटू मरने का probability and this into, oh sorry, death और मैच्योरिटी का तो अलग अलग बनाए हैं, तो ये तीनों में ही मरने का प्रोबेबिलिटी होगा और इसमें बस खाली। अच्छा एक बात बताओ, ये वाला कैसे कैलकुलेट करेंगे? इसमें इंटू जीने का, बट खाली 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 थर्ड ईयर वाला बस, because जब प्रो टी निकालते हैं तो इसका मतलब क्या है, हम लोग ये अज्यूम कर लेते हैं कि हम लोग थर्ड ईयर के स्टार्ट पे जिंदा हैं। ठीक है, बहुत बेसिक सा सम है ये प्रो टी, ऐसा नहीं है प्रॉफिट टेस्ट में मैंने बहुत सारा सम्स किया भी है। अब एक चीज देखना, रिजर्व के लिए क्या क्या एडिशंस होगा, opening reserve, closing reserve, transfer to reserve and interest on reserve. बोलो ट्रांसफर कैसे निकालेंगे? Closing into survival probability minus opening. और टी माइनस वन एपीएक्स जब मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आएगा? बट फिर भी अगर मेरे को एनपीवी ऑफ प्रॉफिट सिग्नेचर निकालना है तो V, V square, V cube से मेरे को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एनपीवी निकालने के लिए। टेबल के बाहर, हाँ, और टेबल के अंदर माने प्रो टी तक जो अपने को दिया है दो परसेंट दिया है क्या, ठीक है, तुम लोग कैसे करेगा? तुम लोग क्या करेगा? पीएसटी निकालेगा, राइट? तुम लोग करेगा एनपीवी ऑफ पीएसटी को जीरो, एनपीवी ऑफ पीएसटी को जीरो करेगा, एनपीवी ऑफ पीएसटी को जीरो करेगा तभी आंसर आएगा, तब पी आएगा। देखो एक मिनट, एक मिनट, तुम लोग को बोला है कमेंट करने, क्या सेकंड वाले में क्या नहीं, दोनों में तो प्रीमियम निकालना है, दोनों में करना पड़ेगा अलग अलग, तुम समझी नहीं। प्रो टी तक का तो कॉलम एकदम सेम रहेगा, तो ये सारा जो एडजस्टमेंट है प्रो टी के बाद करो ना, चालू करो इसमें तुम्हारा प्रो टी से बस। और रिजर्व में क्या इंटरेस्ट दिया है? रिजर्विंग रेट बोल दिया टू परसेंट है। रिजर्व पहला साल में पांच हजार है, तो पांच हजार का दो परसेंट कितना होता है? पांच हजार। तुम लोग समझा? ओपनिंग रिजर्व चालू होगा जीरो से, क्योंकि पहला रिजर्व बनाएंगे एंड ऑफ ईयर वन पे। पांच हजार का दो परसेंट कितना होता है? सौ ना, ठीक है। अच्छा इसमें एक चीज देख लो, तुम रिजर्व बनाया, रिजर्व बनाने के बाद में भी तुम्हारा जो प्रॉफिट वेक्टर आ रहा है तुमको सॉल्व करना पड़ेगा। एक्चुअली पहले तो तुम्हारा पी के टर्म्स में आएगा, अभी तो प्रीमियम नहीं पता है ना, तो तुम्हारा प्रो टी सब पी के टर्म्स में आएगा। रिजर्व बनाने के बाद में भी तुम्हारा जो प्रो टी फिगर्स आएगा वो कुछ ऐसा आएगा, माइनस ट्वेंटी वन, शुरू में नेगेटिव है वो ठीक है, बट थर्ड ईयर में आ रहा है माइनस वन टू वन फोर और यहां पर आ रहा है वन वन फोर फोर, ठीक है। पहला साल में नेगेटिव है वो तो अपने समझ चुके कि हाँ भाई तुम जीरोवाइज करो नहीं करो, पहला साल में नेगेटिव ठीक है। बोलता है रिजर्व बनाने के बाद में भी थर्ड ईयर पे नेगेटिव आ रहा है। बोलता है despite setting reserves insurance companies facing a negative cash flow in policy year three, the company may find itself with insufficient funds to meet all the claims that fall due in policy year three. माने करने के बावजूद भी नेगेटिव आ रहा है। This implies that the reserve setup are not sufficient. It would be prudent to hold larger reserves. ठीक है, now break. Thank you. बच्चा क्या है?